कई बार ऐसा होता है कि कोई आपके फोन में पासवर्ट को कनेक्ट कर देता है लेकिन वाइफाई के पासवर्ट को नहीं बताता है तो आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपनी समझदारी से इस पासवर्ट को पता कर सकते हैं इसके लिए आपको ये वीडियो सबसे पहले सेव कर लेना है और end तक इसको देखना है चलिए हम बताते हैं आपको ये शांदर ट्रिक इसके लिए सबसे पहले फोन की सेटिंग में जाकर network वा internet पे click कर देना है यहाँ पर आपको वो Wi-Fi शो होने लगेगा जो आपके फोन में connected है इसके बाद इसको click कर देना है फिर वहाँ पर आपको कुछ options दिखाई देंगे और जो आपका phone connected है उस पर click करके आपके सामने तीन options आ जाएंगे Forget, Disconnect और Share Share पर आपको click कर देना है उसके बाद आपके सामने QR code आ जाएगा अब इस QR code को scan कर लेना है अब आपको Play Store से QR and barcode scanner को install कर लेना है अगर आपके phone में पहले से ही ये install है तो आप उसको भी use कर सकते हैं या फिर आप Google Lens का भी use कर सकते हैं इस QR code को scan करने के लिए अब इस app को open कर लिजे और QR code को scan करना है जो आपने थोड़ी देर पहले लिया था उसके बाद आपके स्क्रीन पर इस wifi की पूरी details आ जाएगी और यहां से आप इसका password भी देख सकते हैं ऐसे ही videos updates के लिए follow करते रहे हमारे page को